गुड इवनिंग। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के सभी कैंडिडेट्स का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। लगातार कमेंट्स आ रहे हैं आप लोगों के। आप लोग जानना चाह रहे हैं कि आखिर कब होगी इक्यावन सौ रिक्त पदों पर काउंसलिंग। क्या है इस संबंध में अपडेट? काउंसलिंग होगी भी या नहीं होगी, और अगर होगी तो कब तक होगी? इस बारे में जो लोग मार्जिन पर हैं वो बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं काउंसलिंग का और जानना भी चाह रहे हैं कि ये काउंसलिंग आखिर कब तक होगी। जैसा कि आप जान रहे हैं कि प्रदेश के हालात, प्रदेश क्या पूरे देश के हालात ऐसे हो रहे हैं कि अब हर जगह लॉकडाउन, कोरोना, नाइट कर्फ्यू यही सब सुनाई पड़ रहा है। तो क्या है इस समय वर्तमान स्थिति, LATEST UPDATE जो भी जानकारी मिल रही है वो मैं शेयर कर रहा हूँ आपसे, और I hope ये जानकारी आप अपने साथियों को भी ज़रूर शेयर करेंगे। तो चलिए जान लेते हैं क्या है स्थिति वर्तमान में। तो आपको बता दें कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में तीसरे चक्र की काउंसलिंग हो पाती तब तक कोरोना ने रफ्तार पकड़ ली है। कोरोना के कारण लगभग इक्यावन सौ पदों पर भर्ती में ब्रेक लग गया है। युवा अब ऑनलाइन काउंसलिंग की मांग कर रहे हैं। इन पदों पर तीसरे चक्र की काउंसलिंग से पद भरने की घोषणा मार्च के पहले पखवाड़े में की गई थी, लेकिन विभाग इस दिशा में अभी तक कुछ भी नहीं कर पाया है। विभाग ने रिक्त पदों के सही आकलन के लिए जिलों से ब्यौरा मांगा था, लेकिन जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों ने अभी तक सूचनाएँ नहीं भेजी हैं। विभाग में कई अधिकारी कोरोनाग्रस्त हैं, लिहाजा इस दिशा में काम सुस्त है। तो अभी तक एक्चुअल फिगर ही नहीं मिल पाई है कि कितने रिक्त पद हैं। तो जब तक ये फिगर नहीं मिल पाती है तब तक काउंसलिंग का कोई प्रश्न ही नहीं बनता है। इस संबंध में बीएसए ये तर्क दे रहे हैं कि विभिन्न विसंगतियों वाले अभ्यर्थियों की वजह से अभी तक रिक्त पदों का आकलन नहीं हो पा रहा है, जबकि मार्च के पहले हफ्ते में ही सारे स्पष्टीकरण जारी कर दिए गए थे कि किन्हें नियुक्ति पत्र देना है और किनका निरस्त करना है। इसके बाद भी कई जिलों के बीएसए नियुक्ति पत्र जारी नहीं कर रहे हैं और अभ्यर्थियों को दौड़ा रहे हैं। इसके कारण रिक्तियों की गणना भी नहीं हो पा रही है। तो जो हालात हैं उसमें एक तो कोरोना, दूसरे लॉकडाउन, तीसरे नाइट कर्फ्यू और चौथे एग्जैक्ट वैकेंट पोस्ट की जानकारी ये किसी को नहीं है, तो इस वजह से इसमें विलंब हो रहा है। और जहाँ तक मैं समझता हूँ कि अभी इसमें और विलंब होगा, इसलिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आफ्टर आ सिलेक्शन तो होगा ही, भले ही दो महीने तीन महीने के बाद हो, लेकिन नियुक्ति तो होनी ही होनी है। इसलिए धैर्य रखें, परेशान ना हो और अपनी और भी जो तैयारी कर रहे हों उसकी तैयारी को आप करते रहें। Okay, thank you.